Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने refund के रिगार्डिंग पब्लिक नोटिस डाल दिया है और इसमें डेट भी अनाउंस कर दी है कि आपका जो refund है वो कितनी तारीख से कितनी तारीख के बीच में आ जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। तो एक बार हम नोटिस देख लेते हैं। तो नोटिस में ये लिखा है कि ये जो refund है ये टेंथ जून 22 से स्टार्ट होगा, यानी कि टेंथ जून 22 से स्टूडेंट्स के अकाउंट में ये refund आना स्टार्ट हो जाएगा और ये 20 जून 22 तक कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि 20 जून तक हर एक स्टूडेंट के अकाउंट में जो इसके लिए एलिजिबल है, refund के लिए एलिजिबल है और जिसने जिस अकाउंट से पे किया है उसी अकाउंट में वापस आ जाएगा। इसमें आगे क्लियरली लिखा है कि जो कैंडिडेट जिन्होंने पेमेंट किया है वो इसके लिए refund के लिए एलिजिबल हैं, अपने बैंक अकाउंट को, कार्ड को एक्टिव रखें ताकि ये पैसा उनके अकाउंट में आ जाए। अगर जिनका एक्टिव नहीं है तो उसके लिए अलग प्रोसेस है, फिर उनको न्यू बैंक अकाउंट के लिए एप्लीकेशन देनी होगी, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देना होगा, तो उसके प्रोसेस में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। तो इसका जो इसके रिस्पॉन्सिबल होंगे वो कैंडिडेट खुद रहेंगे अगर उनका अकाउंट एक्टिव नहीं है तो। तो ये लिस्ट भी एक पब्लिश कर दी जाएगी MCC की वेबसाइट पर कि किन कैंडिडेट्स का कितनी तारीख को ये जो अमाउंट है refund का ये इनसेट हुआ है। तो आप उस समय लिस्ट आने के बाद अपने बैंक से, बैंक अकाउंट से एक बार चेक कर सकते हैं कि आपका refund आया है या नहीं आया है। अगर आपका refund नहीं आता है तो इसमें मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा कि ये कौन से मेल आईडी पर आपको मेल करना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने प्रोड्यूस करने हैं, जो फेल्ड ट्रांजैक्शन है, जो फेल्ड हुआ है, जिनका refund जिनके अकाउंट में नहीं पहुंचा है, उसकी भी लिस्ट MCC द्वारा पब्लिश कर दी जाएगी। तो आप बैंक अकाउंट से एक बार चेक कर लेना टेंथ से लेके ट्वेंटी जून ट्वेंटी टू के बीच में, यानी कि ट्वेंटी जून से पहले पहले हर एक कैंडिडेट का refund उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो ये जानकारी थी MCC के नोटिस के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।